नमस्कार, नमो नारायण, जय श्री महाकाल, Jai Maa Baglamukhi. सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज का जो टॉपिक है वो है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी का एक ऐसा मंत्र जिससे आपके सभी मनोरथ पूर्ण हो सकते हैं। इसे हम sadhna भी कह सकते हैं, मंत्र भी कह सकते हैं। तो मैं एक sadhna का भी तरीका बताऊंगा और एक मंत्र का भी तरीका बताऊंगा। जो लोग sadhna के रूप में करना चाहें वो sadhna कर लीजिए, जो लोग मंत्र के रूप में सरल विधि से करना चाहें तो वो लोग ऐसे कर लीजिए। सो, इस sadhna के लिए आपका जो दिन होगा वो दिन होगा शुक्ल पक्ष का रविवार, सूर्य का जो दिन होता है उस दिन। और पूर्व की दिशा की तरफ आप मुंह करिए और आपको जो कपड़े पहनने हैं इसमें लाल कलर के आप कपड़े पहनिए या नारंगी कलर जो सूर्य का प्रतीक है वो भी आप पहन सकते हैं कपड़े। अच्छा, अभी मैं बताने जा रहा हूं आपको एक sadhna के रूप में जिससे आप अपने सारे मनोरथ जो होते हैं, जितने भी आपने सोचे हैं, सब प्रकार के मनोरथ पूर्ण कर सकते हैं। जो लोग गांव में हैं उनके लिए थोड़ा सा आसान रहेगा, जो लोग शहर में हैं थोड़ा सा कठिन हो जाता है। गाय में जो गोबर मिलता है, अब उसके बाद क्या करना है आपको, उस गोबर से अपना जो हवन होता है उसका बिल्कुल तैयार कर लीजिए हवन जैसा, और अपने पास सारी सामग्री रख लीजिए। अब देखिए, जिन लोगों के पास ये व्यवस्था नहीं है गोबर की, वो लोग भी सुन लें, वो लोग इसके पार्ट को स्किप कर दें और आगे बढ़ जाएं, दूसरे पार्ट में जाएं, जो दूसरा मैं बता रहा हूं उसको सुनते रहें बस, वो उनका सेम sadhna सेम ही है। सो इत्र रख लीजिए अपने पास, रोली, अक्षत, पुष्प रख लीजिए, लाल कलर के फूल, नारंगी कलर के फूल, जैसे भी आपको फूल मिल जाए, लाल मिल जाते हैं आसानी से, नारंगी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो फूल रख लीजिए। किसी भी प्रकार के आपको माला की कोई जरूरत नहीं है, इसमें माला का कोई विधि विधान नहीं है। सो जब भी आपको ये मंत्र पढ़ना है, जब ये आप हवन जलाते हैं तो उसमें अगर आप आहुति देते हैं, अग्नि को समर्पित करते हैं, तो ये मंत्र की कैसे आपको आहुति देखनी है। देखिए, राम जो मंत्र है, रा अपने आप में ही कंप्लीट है। रा को भी अगर आप जप लेते हैं तो वो मां में ही जाके मिल जाता है। सो राम मंत्र जो है वो ऑलरेडी पूर्ण मंत्र है, उसका कोई मंत्र ही नहीं है। तो कैसे जपना है, रा और ओम, ओम का जैसे उच्चारण करते हैं ओम, तो रा को ओम के साथ जपना है, रा ओम, यानी एक तरफ रा, एक तरफ ओम और एक तरफ मां, तो रा ओम, ऐसे करके मंत्र करके आपको उस यज्ञ में 108 बार आहुति देनी है। ये सिर्फ आपने तैयारी की, राम को अपने आप को समर्पित किया, अग्नि को समर्पित किया, अग्नि से आपने आदेश लिया।
और उसके बाद ये सिर्फ अभी सिर्फ सामग्री का काम है, अभी आपकी sadhna कंप्लीट नहीं हुई है, ये सिर्फ एक स्टेप है आपका, ताकि आपके सारे मनोरथ पूर्ण हो। ठीक है, तो ये एक आपका स्टेप पूरा हो गया। अब आपको प्रभु श्री रामचंद्र जी की जो मूर्ति है, जो आप लाएंगे कहीं से भी, वो मूर्ति को आप ले आइए। अगर फोटो आपके पास है तो फोटो ले आइए, और उसके बाद उस मूर्ति और फोटो को दोनों को ही आप विसर्जित कर देना। और अगर आपके पास महंगी मूर्ति है, जैसे तांबे की, पीतल की, चांदी की, कैसी भी, जितने भी आपके पास पैसे हैं, जैसे आपकी बजट अलाउ करता है, तो उस मूर्ति को sadhna पूजा कंप्लीट होने के बाद अपने घर में भी स्थापित कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसे पहले गंगा जल से उस स्थान को पवित्र कीजिए, अपने ऊपर जरूर डालें, गंगा जल का छिड़काव कर लें। और उसके बाद फिर अक्षत जो होते हैं थोड़े से वो डाल दीजिए, हल्दी लगे हुए अक्षत यानी चावल जो होते हैं वो छिड़क दीजिए हल्दी लगे हुए। उसके बाद एक दिया जला लीजिए, जो हमेशा अखंड ज्योति की तरह से दिया जलेगा, वो दिया जलाइए। जिनके पास पैसे हैं वो घी का उपयोग कर सकते हैं, जिनके पास नहीं है वो सरसों के तेल का भी कर सकते हैं। तो दिया जलेगा और दिया की जो बाती है आपकी वो श्री रामचंद्र जी के तरफ के मुख को रहेगी। कई लोग ऐसे घुमा देते हैं लेफ्ट राइट, यहाँ पे उनके तरफ को रहेगी। फिर उसके बाद इत्र जो होता है, सेंट होता है, वो छिड़क देना है। और थोड़े से नैवेद्य जो होते हैं, जिसी आपकी श्रद्धा है, खीर मावे बना सकते हैं वो बना लीजिए, आप मिठाई कर सकते हैं वो दे दीजिए। सो ये एक प्रक्रिया है कि आप पूरा कर ले। उसके बाद जब ये चीजें हो जाती हैं तो उसके बाद कम से कम 108 बार, 108 बार आपको जो मैं मंत्र दे रहा हूं वो करना है। मंत्र क्या है? बहुत ही प्रभावशाली है, बहुत ही शक्तिशाली है। और उस मंत्र में सारे, यानी भुवनेश्वरी माँ, ठीक है, लक्ष्मी माता, श्री कृष्ण, कामदेव और काली माता, पूर्णता अंदर है उसके, उस मंत्र के, इतना पावरफुल है। अब चूंकि रामचंद्र जी का जहां नाम होता है वहां पे विष्णु भगवान स्वतः ही आ जाते हैं, क्योंकि विष्णु के ही इनकारनेशन है, विष्णु ही है साक्षात। और जहां पे श्री रामचंद्र जी आए वहां लक्ष्मण भी आ जाएंगे, वहां शेषनाग भी आ जाएंगे, वहां मां सीता आ जाएगी, hanuman जी आ जाएंगे। तो देखिए एक मंत्र जाप से आपको इतने सारे फायदे मिल सकते हैं कि पूछिए मत, पूछिए मत। लक्ष्मी माँ का नाम आ रहा है तो विष्णु भगवान वैसे ही आने हैं, काली माता आनी है तो आदिदेव आने हैं।
तो सारे देवता एक जगह पे आ सकते हैं। अब मंत्र क्या है सुन लीजिए, बहुत ही सरल मंत्र है। मंत्र है ओम राम ओम राम ओम राम। तीन बार आपको ओम राम करना है, फिर करना है ओम ह्रीम ओम ह्रीम, ये दो बार करना है। फिर करना है ओम श्रीम ओम श्रीम, ये भी दो बार करना है। फिर करना है ओम क्लीम ओम क्लीम नमः। वैसे तो इसके आगे और भी जुड़ जाता है ओम राम, फिर आगे जुड़ जाता है रामाय फट, लेकिन यहाँ पे आपको उतना ज्यादा फट स्वाहा करने की जरूरत नहीं है, तो आप यहीं तक खत्म कर लीजिए। तो ओम राम ओम राम ओम राम, ओम ह्रीम ओम ह्रीम ओम श्रीम ओम श्रीम ओम क्लीम ओम क्लीम और नमः। इस मंत्र को आप 108 बार जपिए। जिनको पूरा तरीके से प्रभु रामचंद्र जी के प्रति समर्पित होना है, किसी भी मंत्र में नहीं जाना चाहते हैं, सब कुछ इसी मंत्र से चाहते हैं, तो हर बार इस मंत्र के आगे 108 जोड़ते चले जाएं हर दिन में। जैसे आज आपने 108 बार इस मंत्र को जपा, अगले दिन 108 प्लस कर दीजिए आप इसको, यानी 108 प्लस 108, थर्ड दिन फिर 108 108 108, यानी प्लस करते चले जाइए। ये sadhna आपकी 108 दिन की होती है। और जो लोग नहीं कर पाते हैं, जिनके पास माला नहीं है, उंगली पे नहीं कर पाते, कर माला नहीं करने आती, कोई प्रॉब्लम नहीं। जिनके पास है उनके लिए बता रहा हूं, जिनके पास नहीं है अब उनके लिए क्या तरीका है? उनके लिए तरीका यह है कि वो 10 मिनट का अलार्म लगा लें और हर दिन इस अलार्म को बढ़ाते जाएं। जैसे आज 10 किया है, अगले दिन 12 मिनट करिए, फिर अगले दिन 14 मिनट करिए, फिर 16 मिनट करिए, तो ग्रेजुअली आपका जो मिनट है वो इंक्रीज हो जाएगा, जाप भी आपके बढ़ते जाएंगे। सो, इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आपके सभी प्रकार के जो मनोरथ होते हैं, चाहे वो किसी भी इंसान को खोए हुए को आप पाना चाहते हैं, वो रुपए पैसे चाहिए, आर्थिक उन्नति चाहिए, व्यापार में आपको चाहिए, किसी से अनबन हो गई है आपका, शत्रु से आपको परेशानी, मुकदमे में दिक्कत है, कलह है घर में, आपके काम नहीं बनते हैं, कोई सा भी, वो सारी चीजों को ये मंत्र पूर्ण कर देता है। एक बात याद रहे, जाते जाते मैं आपको एक उपाय और बिल्कुल सटीक बात बता के जाता हूं। जितनी भी वीडियो में मैं sadhna बताता हूं कि 1,25,000 या किसी भी लोगों ने बताई है आपको 1,25,000, 2,51,000, जितने भी उसके दिन होते हैं, जितने ही उसके स्टेप दिए गए हैं कि 51 दिन में पूर्ण करना है, 41 दिन में पूर्ण करना होता है, तो कुछ अज्ञानी लोग जो होते हैं वो सोचते हैं कि एक दिन में ही पूरे हम 50,000 कर डालें। इस तरीके से sadhna कभी भी नहीं होती है। sadhna निरंतर चलने वाली क्रिया है, प्रक्रिया है और जाप होता है। जब भगवान के जाप को हम निरंतर जपते हैं तब काम करता है। अब इसका एक एग्जाम्पल ले लीजिए कि क्या आपको पूरे 30 दिनों का एक बार में खाना खिलाया जा सकता है? आपका आंसर होगा नो। अगर यस है तो आप 1 लाख क्या पूरे ब्रह्मांड के सारे मंत्रों को आज ही कर डालिए।
तो बस इसी तरीके से मंत्र जाप का आप पालन करिए। जिन लोगों के पास गोबर की व्यवस्था नहीं है उनके लिए मैंने तरीका बताया, सारी सामग्री सेम रहेगी, गोबर को आप हटा दीजिए और सिर्फ मंत्र जो है उसके ही थ्रू आप इसको आहुति दे सकते हैं। तो ओम राम ओम, तो जो मैंने मंत्र बोला है तो राम ऐसे एक बार हुआ, फिर राम दो बार हुआ, तो इस तरीके से भी 108 बार आहुति करके इस क्रिया में फिर आप आगे बढ़ सकते हैं इस sadhna में। लेकिन ये क्रिया पहले करनी है तभी इसमें जाना है, तभी ये आपकी sadhna कंप्लीट होगी। लेकिन जिन लोगों के पास ये क्रिया है, जो लोग कर सकते हैं गोबर की व्यवस्था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो लोग कर लें। और उसके बाद यज्ञ में आप आहुति देके जो आपका सामग्री होती है हवन की, उसकी तरीके से उसमें डालिए और ये आहुति दीजिए, मंत्र पढ़िए, आहुति डालिए। जिनके पास नहीं है गोबर की व्यवस्था, कोई प्रॉब्लम नहीं, वो घर में ईंटों के थ्रू या हवन के थ्रू जैसे भी बना सकते हैं, कोई बर्तन में जैसे हवन घर में करते आ रहे हैं उस तरीके से कर लीजिए आप, उस तरीके से भी आप हवन की सामग्री डालिए और ये मंत्र पढ़िए, सामग्री डालिए, मंत्र पढ़िए, सामग्री डालिए, 108 बार हो जाता है। फिर अपनी आगे की प्रक्रिया को अपनाइए। और जो कुछ भी नहीं करना चाहते हैं, जो कुछ भी नहीं करना चाहते हैं वो सिर्फ ये मंत्र पढ़ें तो भी उनके काम बनेंगे। लेकिन तरीका यही है कि 1000 गुना, 100 गुना और काम करेगा, काम करेगा, ठीक है। तो जो लोग गोबर की व्यवस्था कर सकते हैं उनका 1000 गुना पावर इसका बढ़ जाता है। जो लोग यज्ञ की व्यवस्था कर सकते हैं उनका 100 गुना उन्हें फल मिलता है। और जो लोग ऐसे नाम लेते हैं उनको भी फल मिलता है। भगवान के घर में जो भी जाता है वो कभी खाली नहीं लौटता है। तो प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको आशीष दे, आपकी सभी मनोरथों को पूर्ण करें। इसी के साथ मैं आपसे विदा चाहता हूं और आप लोग खुश रहें और आपका परिवार भी सुखी समृद्ध रहे। नमो नारायण, जय महाकाल, Jai Maa Baglamukhi, राधे राधे।